16 दिसंबर यानी विजय दिवस आज ही के दिन सन 1971 में हुए भारत पाकिस्तान युद्ध में भारतीय सेना ने पाकिस्तानी सेना को बिना किसी शर्त के घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया और पाकिस्तान की सेना के तिरानवे हजार सैनिकों को बंदी बना लिया था। सिर्फ इतना ही नहीं, उस युद्ध का एक नतीजा ये भी निकला कि पाकिस्तान का एक हिस्सा बांग्लादेश, जो उस समय पूर्वी पाकिस्तान था, उससे हमेशा के लिए अलग हो गया और दक्षिण एशिया में बांग्लादेश के नाम से एक नया मुल्क अस्तित्व में आया। आज ही के दिन पूर्वी मोर्चे पर पाकिस्तानी सेना के चीफ जनरल आमिर अब्दुल्ला खान नियाजी ने पराजय स्वीकार करते हुए तिरानवे हजार पाक सैनिकों के साथ भारतीय सेना के समक्ष बांग्लादेश के ढाका में आत्मसमर्पण किया। भारतीय सेना की अगुवाई उस समय जनरल जगजीत सिंह अरोड़ा कर रहे थे। इस युद्ध में भारतीय सेना के कितने जवान शहीद हुए, कितने घायल हुए और किस तरह से भारतीय सेना ने पाकिस्तान को घुटनों पर ला दिया। 1971 के इसी युद्ध में अपना योगदान देने वाले 1958 बैच के तत्कालीन कर्नल अमर सिंह से हमारे संवाददाता हामिद सैफी ने खास बातचीत की। आप भी सुनिए इस युद्ध की पूरी कहानी कर्नल अमर सिंह की जुबानी।
16 दिसंबर यानी आज का दिन विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है। आज विजय दिवस को उनचास साल पूरे हो चुके हैं, यानी गोल्डन जुबली इसकी लग चुकी है। आपको बता दें कि सन 1971 में बांग्लादेश को आज़ाद कराने के लिए हिंदुस्तान से सहयोग मांगा गया था बांग्लादेशियों का, जिसके बाद भारतीय सेना ने बांग्लादेश में घुसकर पाकिस्तान के तिरानवे हज़ार सैनिकों को बंदी बना लिया था। क्या कुछ हुआ था उस समय, इस सब पूरी जानकारी के लिए हमारे साथ कर्नल अमर सिंह जी मौजूद हैं, जो उस समय कर्नल थे। हम उनसे बात करेंगे और जानेंगे इस विजय दिवस की क्या खास बात रही थी। सर, टाइम ट्वेंटी फोर में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका, मैं आपका आभारी हूँ। आज के दिन 1971 में भारतीय सेना के सामने पाकिस्तानी आर्मी ने सरेंडर किया था। कारण क्या था कि मार्च 1971 में वहाँ चुनाव हुए थे और चुनाव में जो विपक्षी दल था शेख मुजीबुर रहमान का, उसको बहुमत मिला, लेकिन पाकिस्तान सरकार सत्ता सौंपने को तैयार नहीं थी। पाकिस्तान आर्मी ने वहाँ अत्याचार करने शुरू कर दिए, लोगों का कत्लेआम शुरू कर दिया। इसी वजह से शेख मुजीबुर रहमान ने भारत से मदद मांगी कि आप हमारी मदद कीजिए। भारत सरकार ने उनकी प्रार्थना स्वीकार की और तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी, जो देश की प्रधानमंत्री थी, उन्होंने कहा कि आप कुछ भी कीजिए, लेकिन बांग्लादेश पाकिस्तान से अलग कीजिए और उसको अलग राज्य बनाने में मदद कीजिए।
इसी वजह से उन्होंने एक बड़ी भारी मीटिंग दिल्ली में बुलाई, जिसमें chief of the army staff general Manekshaw को बुलाया गया। उनसे कहा, उन्होंने साफ मना कर दिया कि मैं बिल्कुल युद्ध नहीं कर सकता, मैं पोजीशन में नहीं हूँ। कारण यह है कि आगे चार महीने बारिश के हैं और बारिश में बांग्लादेश में आना जाना, नदियों को पार करना, सेना को जगह जगह ले जाना बहुत मुश्किल कार्य होगा, मैं नहीं कर सकता। इस पर प्रधानमंत्री रुष्ट हो गई। तो सैम बहादुर मानिक शाह ने अपना रेजिग्नेशन दे दिया कि मैडम ये लीजिए मेरा इस्तीफा, मैं कोई भी युद्ध हारने के लिए नहीं लड़ता। अगर आप मुझे कमांड सौंप रही हैं तो मैं चाहूँगा कि देश जीते और जो कुछ मुझे कार्य सौंपा जाता है वो हो। हमें चार पाँच महीने मिले और सितंबर में 1971 में हमने मूव शुरू किया और धीरे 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 जहाँ हमारी ज़रूरत थी हमने सेना को डिप्लॉय कर दिया। और 3 दिसंबर को पाकिस्तान आर्मी ने हमारे ऊपर एयर अटैक कर दिया।
तो क्या पाकिस्तान आर्मी को पहले पता था कि हिंदुस्तान आक्रमण करने के फिराक में है और तैयारी कर चुका है? तो किस तरह की रणनीति फिर भारतीय सेना की तरफ से बनाई गई थी?
शुरू में सेना मुक्ति वाहिनी के रूप में पाकिस्तान बांग्लादेश में घुसाई गई, जिससे कि उनको ये पता ना लग जाए कि ये मुक्ति वाहिनी के रूप में भारतीय सैनिक है। उसके बाद में जब हमारी पोजीशन बहुत स्ट्रांग हो गई, तब हमने अपनी आर्मी को मूव किया और सभी तरफ से पाक बांग्लादेश को घेर लिया। और युद्ध भी हुआ, नुकसान भी हुआ, हमारा भी नुकसान हुआ, लेकिन अंत में ये हुआ कि पाकिस्तान आर्मी को समर्पण करना पड़ गया और तिरानवे हजार सैनिकों ने, उनके आर्मी कमांडर ने, जनरल नियाजी ने हथियार सौंप दिए। ये दुनिया की हिस्ट्री में पहला रिकॉर्ड है, वर्ल्ड हिस्ट्री में, कि 93,000 सैनिक किसी देश के आप, आप इकट्ठा आत्मसमर्पण कर दें।
ठीक है, तो मैं जानना चाहूँगा जो भारतीय सेना थी उसकी संख्या कितनी थी और जो बांग्लादेश में उस वक्त पाकिस्तानी सेना तैनात थी जो वो कितने लोग थे?
पाकिस्तान की, पश्चिमी पाकिस्तान की वहाँ पर तकरीबन डेढ़ लाख के करीब आर्मी थी और हमारी एक लाख के करीब थी। जो भी हमारी ईस्टर्न सेक्टर में आर्मी थी, केवल वही आर्मी वहाँ इस्तेमाल की गई। लेकिन उन्होंने अनुकरणीय कार्य किया कि पाकिस्तान आर्मी को धूल चटा दी और उनको हथियार मजबूर में सौंपने पड़े।
तो उस युद्ध में हमारे जो जवान थे वो कितने जवान शहीद हुए, कितने घायल हुए और किस तरह से जीत फिर दर्ज की गई अंत में?
इस तेरह चौदह दिन की लड़ाई में हमारे तीन हजार नौ सौ चौवन के करीब लोगों ने शहादत दी, जिन्होंने बलिदान दिया, और इलेवन थाउजेंड से ज़्यादा लोग थे जो घायल हुए थे
भारतीय सेना के।
भारतीय सेना के। काफ़ी बड़ी लड़ाई थी, लेकिन नुकसान भी काफ़ी हुआ।
ठीक, तो ये हमारे साथ कर्नल अमर सिंह थे, जिन्होंने, जिनका साफ तौर पर कहना है कि जब बांग्लादेश के लिए कूच की गई भारतीय सेना को तो वहाँ कई तरह की मुश्किलें सामने आई, कई तरह की परेशानियाँ सामने आई। पाकिस्तान की तरफ से भी आक्रमण किया गया, जिसका मुंहतोड़ जवाब देते हुए भारतीय सेना आगे बढ़ती चली गई। भारतीय सेना ने पाकिस्तान के तिरानवे हज़ार सैनिकों को बंदी बनाकर हिंदुस्तान लेकर आए, जहां उन्हें अलग अलग रखा गया। एक बात और आपको बता दें, अगर आप भारतीय हैं और आप इस बात पर गर्व करेंगे कि तिरानवे हज़ार पाकिस्तानी सेना स्वयं आत्मसमर्पण कर गई और अपने हथियारों को भी भारतीय सेना को सौंप दिए गए। ये हमारे लिए बहुत गौरव की बात है और ये विजय दिवस आज के दिन जो मनाया जाता है वो इसीलिए मनाया जाता है क्योंकि जो बांग्लादेश इस वक्त बांग्लादेश है, पूर्व में ये उत्तरी पाकिस्तान था जिसको आज़ादी दिलाने में भारतीय सेना का पूरा सहयोग रहा है। कैमरा पर्सन दानिश गफ्फार और सहयोगी शमसुद्दीन सैफ़ी के साथ हामिद सैफ़ी, टाइम 24 न्यूज़, बुलंदशहर।
चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।